हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग हिंदी के मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, जो कि आपके आगामी लगभग सभी भर्ती परीक्षाएं जिसमें हिंदी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उन सभी एग्जाम्स के लिए सारे क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। क्वेश्चन है, दा वर्ण का उच्चारण स्थान है। ऑप्शन ए दंतोष्ठ, ऑप्शन बी कंठ, ऑप्शन सी तालु या फिर ऑप्शन डी दंत। दा वर्ण का उच्चारण स्थान की अगर बात करेंगे तो दा वर्ण का उच्चारण स्थान दंत होता है, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। दंतोष्ठ की अगर बात करें तो वा वर्ण का उच्चारण स्थान दंतोष्ठ होता है और का वर्ग के जितने भी वर्ण होते हैं जैसे का, खा, गा, घा, अंगा, इन सभी का उच्चारण स्थान कंठ होता है। अगला क्वेश्चन, के द्वारा किस कारक का चिन्ह है? ऑप्शन ए कर्ता कारक, ऑप्शन बी कर्म कारक, ऑप्शन सी करण कारक या फिर ऑप्शन डी संप्रदान कारक। बात करें यहाँ पर कर्ता कारक तो इसका कारक चिन्ह ने होता है, कर्म कारक इसका कारक चिन्ह को होता है, के द्वारा ये करण कारक का चिन्ह होता है। संप्रदान कारक चिन्ह की अगर बात करें तो के लिए इसका कारक चिन्ह होता है। क्वेश्चन में पूछा जा रहा है के द्वारा किस कारक का चिन्ह है, तो यहाँ पर आंसर सी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, मात्रा के आधार पर स्वर कितने प्रकार के होते हैं? ऑप्शन ए दो, ऑप्शन बी तीन, ऑप्शन सी चार या फिर ऑप्शन डी पाँच। मात्रा के आधार पर अगर स्वर की बात करें तो कुल तीन प्रकार के होते हैं, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। चार प्रकार के विशेषण होते हैं हिंदी में, जबकि पांच प्रकार की संज्ञाएं होती हैं। अगला क्वेश्चन, जिस समास के पूर्व पद गौण तथा उत्तर पद प्रधान होता है वह कौन सा समास होता है? ऑप्शन ए द्वंद्व समास, ऑप्शन बी बहुव्रीहि समास, ऑप्शन सी तत्पुरुष समास या फिर ऑप्शन डी अव्ययीभाव समास। जिस समास के पूर्व पद गौण तथा उत्तर पद प्रधान होता है वहां पर तत्पुरुष समास होता है, सी राइट हो जाएगा। द्वंद्व समास की अगर बात करें तो जिस समास में दोनों पद प्रधान होते हैं वहां पर द्वंद्व समास होता है, और जहां पर कोई पद प्रधान ना हो, अन्य पद प्रधान हो, वहां पर बहुव्रीहि समास होता है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? ऑप्शन ए वर्षा, ऑप्शन बी दीमक, ऑप्शन सी लड़का या फिर ऑप्शन डी गाय। बात करें पुल्लिंग शब्द की तो यहाँ पर आंसर सी राइट हो जाएगा, लड़का। ये पुल्लिंग शब्द है, जबकि वर्षा, दीमक और गाय ये तीनों ही स्त्रीलिंग है। हिंदी में लिंग दो प्रकार के होते हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। अगला क्वेश्चन, स्वर संधि कितने प्रकार की होती है? ऑप्शन ए तीन, ऑप्शन बी चार, ऑप्शन सी पाँच या फिर ऑप्शन डी सात। बात करें स्वर संधि की तो स्वर संधि पाँच प्रकार की होती है। बात करें संधि की तो संधि कुल तीन प्रकार की होती है, स्वर, व्यंजन और विसर्ग। ये तीन प्रकार की संधियाँ होती हैं जिसमें स्वर संधि पाँच प्रकार की होती है। अगला क्वेश्चन, राम विद्यालय जाता है में उद्देश्य है। Option A Ram, option B विद्यालय, ऑप्शन सी जाता या फिर ऑप्शन डी है। राम विद्यालय जाता है में अगर बात करें कि उद्देश्य इसमें क्या है तो यहाँ पर उद्देश्य राम होगा, ऑप्शन ये राइट हो जाएगा, क्योंकि जिसके बारे में बताया जाता है जिस वाक्य में तो वो उद्देश्य होता है और अन्य सभी जो शब्द होते हैं वो विधेय के अंतर्गत आते हैं। किस रस को रसराज कहा जाता है? ऑप्शन ए वीर रस, ऑप्शन बी श्रृंगार रस, ऑप्शन सी हास्य रस या फिर ऑप्शन डी वात्सल्य रस। बात करें रसराज की तो ये श्रृंगार रस को कहा जाता है, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। और श्रृंगार रस की वर्तनी शुद्ध इस प्रकार होता है, इस प्रकार श्रृंगार लिखा जाता है। बात करें इसके अस्थायी भाव की तो श्रृंगार रस का अस्थायी भाव रति होता है, वीर रस का अस्थायी भाव उत्साह होता है। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सी रचना तुलसीदास की नहीं है? Option A Hanuman Bahuk, option B Kavitavali, option C Gitavali या फिर ऑप्शन डी तुलसीदास। बात करें कौन सी रचना तुलसीदास की नहीं है तो इसमें तुलसीदास जो रचना है ये तुलसीदास जी की नहीं है, जबकि हनुमान बाहुक, कवितावली और गीतावली ये तीनों ही रचनाएं तुलसीदास जी की हैं। बात करें तुलसीदास रचना तो ये सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की रचना है। अगला क्वेश्चन, दूध बतासा रचना किसकी है? Option A Sumitra Nandan Pant, option B Surdas, option C Sohanlal Dwivedi या फिर ऑप्शन डी जयशंकर प्रसाद। दूध बतासा रचना की अगर बात करें तो ये सोहनलाल द्विवेदी जी की रचना है, ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। सूरसागर, सूर सरावली, साहित्य लहरी ये रचनाएं सूरदास जी की हैं। झरना, कामायनी, कंकाल, इरावती ये सभी रचनाएं जयशंकर प्रसाद जी की हैं। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा इसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।